एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर 11 क्लास 12 का biotechnology principle and process. Biotechnology deals with using live organisms और enzymes from organisms to produce product and process useful to humans. अब बेसिकली ये बता रहे हैं कि Biotechnology है क्या। Biotechnology वो ब्रांच है जहाँ डील किया जाता है ऐसी टेक्निक से जहाँ पे लाइव ऑर्गेनिज्म को या एंजाइम्स को जो ऑर्गेनिज्म से मिले हैं कैसे प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, ऐसे प्रोडक्ट्स या ऐसे प्रोसेसेस करने के लिए जो इंसान के लिए यूज़फुल हो। वो ये काम कौन करता है? ये सारा काम होता है अंडर Biotechnology। तो हम समझ सकते हैं यहाँ से कि Biotechnology में होता क्या है। तो Biotechnology, Biotechnology deals with the technique of using live organism कि कैसे लाइव ऑर्गेनिज्म और एंजाइम जो ऑर्गेनिज्म से मिलते हैं उनको यूज़ करें क्या प्रोड्यूस करने के लिए products and the process useful to humans जो इंसान के लिए यूज़फुल हो। In this sense making the curd, bread और wine which are all microbe treated. In this sense हमें कर्ड बनाना, दही, ब्रेड, वाइन ये सब जो बनते हैं ये सब क्या है, माइक्रोब मीडिएटेड प्रोसेस है। मतलब माइक्रोब के थ्रू, माइक्रोब के थ्रू प्रोसेस किए गए हैं, उसके थ्रू ये चीज़ें बनी हैं। Could also be thought as a form of biotechnology. ये भी क्या है, एक Biotechnology की ही फॉर्म है। However, it is used in a restricted sense today to refer to such of those process which use genetically modified organism to achieve the same on the larger scale. हालांकि इसको बहुत रेस्ट्रिक्टेड मतलब एक लिमिटेड सेंस में आजकल बोला जाता है, रेफर किया जाता है, क्योंकि अब क्या चीज़ें आ गई हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स आ गए हैं जिनसे ये सारी चीज़ें अचीव की जा सकती हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का मतलब है जिनको हमने इंसान ने थ्रू टेक्निक, बायोटेक्निक यूज़ करके उसके जीन में चेंजेस करके उसको मॉडिफाई किया है अपने काम के लिए, ऐसे ऑर्गेनिज्म तो उन्हें कहा जाता है genetically modified organisms to achieve the same on a larger scale. यही सब काम आजकल किसके थ्रू कराया जाता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जिसके जीन में हमने मॉडिफिकेशन करी है कि अगर हम इसके जीन में ये चीज़ डाल दें तो वो जीन कोड करेगा किसी भी ची-, उस चीज़ के लिए जो हमें चाहिए। तो वो है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म की मतलब वो हम अलग से नहीं करवा रहे, हमने उस जीन के अंदर मैनिपुलेशन कर दिया, उसके जीन में ही वो जीन ऐड कर दिया दूसरा जीन जिसके थ्रू जो भी डिज़ायर्ड प्रोडक्ट है हमें मिल जाए।
To achieve the same on a larger scale. Further many other processes techniques are also included under the biotechnology. अब इसके अंदर और सारी टेक्नोलॉजीज़ भी आती हैं बायोटेक के अंदर, जैसे कि in vitro fertilization leading to a test tube baby. In vitro मतलब इन लैब कंडीशंस, जो लैब कंडीशंस में कराया जा रहा है, नेचुरल कंडीशन में है ही नहीं। तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन मतलब जो फर्टिलाइजेशन होता है outside the body in artificial condition कराया जाता है, जिससे क्या होता है टेस्ट ट्यूब बेबी बनता है। टेस्ट ट्यूब बेबी बेसिकली या तो अब इसमें अलग अलग केसेस होती हैं, बाहर फर्टिलाइजेशन करा देंगे, जाइगोट को इम्प्लांट कर देंगे जिसे जिफ्ट बोलते हैं, या फिर up to certain blastomere stages आती हैं वहाँ तक करते हैं कि यूट्राइन में ट्रांसफ़र करते हैं, ये गैमीट ट्रांसफ़र करते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं इन विट्रो हो रही हैं, मतलब नेचुरल इन्वायरमेंट में नहीं हो रही, इन साइड मतलब लैब कंडीशंस में की जा रही हैं। तो ये भी एक Biotechnology का ही पार्ट है। सिंथेसाइजिंग अ जीन, कोई जीन को सिंथेसाइज करना फिर उसको यूज़ करना, कोई भी डीएनए बनाना, वैक्सीन बनाना, या कोई भी डिफेक्टिव जीन है उसको करेक्ट करना, ये सब पार्ट हैं Biotechnology के ही। तो बायोटेक के अंदर ये सारी चीज़ें भी आती हैं। Now the European Federation of Biotechnology E F B has given a definition of biotechnology. अब Biotechnology की डेफिनेशन किसने दिया है? एक फेडरेशन है, कौन? यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology. इन्होंने डेफिनेशन क्या दी है बायोटेक की कि the European Federation of Biotechnology has given a definition of biotechnology that encompasses both traditional view and the modern molecular biotechnology. मतलब जो इन्होंने डेफिनेशन दी है उसके अंदर ये दोनों एक्सपेक्ट, जो दोनों पहलू हैं, लाइक ट्रेडिशनल व्यू क्या है और उसका मॉडर्न मॉलिक्यूलर व्यू क्या है, उन दोनों को वो लेके चल रहे हैं साथ में, तब उन्होंने वो डेफिनेशन दी है। तो डेफिनेशन क्या है? The integration of natural science, जो नेचुरली साइंस एग्जिस्ट करती है उसका integration, and the organism, cell parts, therefore and the molecular analogues for the products and the service. मतलब जो नेचुरल साइंस है उसमें हम इंटीग्रेट कर रहे हैं चीज़ों को, ऑर्गेनिजम्स को, सेल्स को, बहुत सारी इन सारी चीज़ों को हम इंटीग्रेट कर रहे हैं। क्या करने के लिए? जो भी हमें प्रोडक्ट या सर्विस चाहिए, डिज़ायर्ड प्रोडक्ट और सर्विस, उसके लिए इनमें इंटीग्रेशन किया जा रहा है नेचुरल साइंस में, ऑर्गेनिजम्स में, उनके सेल्स में और मॉलिक्यूलर लेवल पे। ये सारी चीज़ें जो भी हम इंटीग्रेशन करते हैं for the desired product and the services, all these things come under the biotechnology. ये सारी चीज़ें बायोटेक के अंदर आती हैं। तो बायोटेक की डेफिनेशन किसने दी है? यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology ने, जो ट्रेडिशनल के साथ साथ मॉडर्न व्यू को भी कवर करती है कि मतलब को क्या है, एक इंटीग्रेशन है नेचुरल साइंस का, ऑर्गेनिजम्स का, सेल्स का, उनके पार्ट्स का और मॉलिक्यूलर लेवल पे, ताकि क्या किन चीज़ों के लिए, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज के लिए। That is biotechnology.
अब प्रिंसिपल्स क्या हैं Biotechnology के? तो now the principles of biotechnology. Biotechnology के क्या प्रिंसिपल्स हैं? Among many the two core technique that enable the birth of modern biotechnology. अब जो नई मॉडर्न Biotechnology आई है किन टेक्निक्स की वजह से आई है? तो मेन जो दो कोर टेक्निक्स हैं उनकी वजह से जो मॉडर्न Biotechnology है उसका बर्थ हुआ है। पहली जेनेटिक इंजीनियरिंग। अब इसके वर्ड्स को हम तोड़ के समझते हैं। बेसिकली क्या है, जेनेटिक मतलब at the level of gene, engineering जहाँ पे कुछ तोड़ मोड़ के कोई मतलब कोई नई चीज़ बिल्डअप की जा रही है, तो दैट इज़ जेनेटिक इंजीनियरिंग। मतलब जीन लेवल पे हम उसमें कोई चीज़ें इंसर्ट करके, डिलीट करके, ऐड ऑन करके कुछ नई चीज़ बना रहे हैं, उसको मॉडिफाई कर रहे हैं, कुछ नया डेवलप कर रहे हैं, दैट इज़ जेनेटिक इंजीनियरिंग। तो क्या है ये? Technique to alter the chemistry of a genetic material DNA and RNA to introduce these into host organism and thus change the phenotype of the host organism. मतलब ऐसी टेक्निक जिसमें जो जेनेटिक मटेरियल होता है हमारे, जैसे डीएनए और आरएनए, उसकी केमिस्ट्री, बेसिकली केमिस्ट्री में भी क्या उसका कंपोजिशन, उसमें चेंजेस ला के फिर उसको इंट्रोड्यूस करते हैं होस्ट ऑर्गेनिज्म में, मतलब जिसके लिए हमने वो बनाया है उसमें इंट्रोड्यूस करना, and the change the phenotype of the host organism, और उसका फिनोटाइप मतलब फिर उसका वो देखने में जो है वो चेंज हो जाएगा। फिनोटाइप होता है उसकी फिजिकल अपीयरेंस, तो उससे उसकी फिजिकल अपीयरेंस चेंज हो जाएगी। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या हुई? ऐसी टेक्निक जिसमें जेनेटिक मटेरियल्स की जैसे कि डीएनए और आरएनए की केमिस्ट्री को चेंज किया जाए, ऑल्टर किया जाए, फिर उसको होस्ट ऑर्गेनिज्म में डाला जाए और जिससे उसका फिनोटाइप चेंज हो जाए होस्ट ऑर्गेनिज्म का, दैट इज़ जेनेटिक इंजीनियरिंग। यह है इसका एक पहला प्रिंसिपल। दूसरा प्रिंसिपल क्या है? Maintenance of sterile microbial contamination free ambience. दूसरी प्रिंसिपल क्या है हमारा? Maintenance of sterile. Sterile conditions वो कंडीशन होती है जहाँ पे कोई भी माइक्रोब, कोई भी ऑर्गेनिज्म फ्री, उसको बोलते हैं स्टेराइल। तो maintenance of sterile microbial contamination free ambience in chemical engineering process to enable growth of only desired microbe eukaryotic cell in a large quantity for the manufacture of biotechnological product like antibiotics, vaccine, enzyme, etc. तो पहला था जेनेटिक इंजीनियरिंग, दूसरा है इसका कि हमें ऐसी कंडीशन को मेंटेन करना जहाँ पे कोई भी माइक्रोब, कोई भी चीज़ ना हो, मतलब कंटामिनेशन वाली ना हो, एकदम साफ हो, कोई भी कंटामिनेटेड चीज़ें ना हो जो हमारे डिज़ायर्ड प्रोडक्ट बनने वाला है उसको ख़राब कर दे या उसकी मॉर्फोलॉजी में कुछ भी चेंज ला दे। तो इसलिए पहली कंडीशन जेनेटिक इंजीनियरिंग। दूसरी उन्होंने कहा कि ऐसी कंडीशन या ऐसा एटमॉस्फेयर, तो maintenance of sterile ambience. Ambience का बेसिकली का मतलब होता है कि कोई किसी जगह का एटमॉस्फेयर, तो हम लिख सकते हैं atmosphere ऑफ प्लेस, मतलब कोई जगह वहाँ का एटमॉस्फेयर। तो क्या कहना चाहता है, किसी भी जगह के एटमॉस्फेयर को कैसे मेंटेन करना, स्टेराइल कंडीशंस मेंटेन करना, कहाँ पे बेसिकली केमिकल इंजीनियरिंग प्रोसेस जहाँ पे केमिकली चीज़ें बनाई जा रही हों ताकि वहाँ क्या हो सके, सिर्फ ग्रोथ हो सके डिज़ायर्ड माइक्रोब जो हमें चाहिए सिर्फ उसी की ग्रोथ हो, कोई भी फालतू चीज़ ना आए, वही यूकैरियोटिक सेल जो हमें चाहिए जिसका वही ग्रो करे, जिसकी वजह से क्या हो, जो भी हमें बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट चाहिए, लाइक एंटीबायोटिक्स, वैक्सीन, एंजाइम, इन सबको बनाने के लिए जो भी होस्ट ऑर्गेनिज्म चाहिए या जो भी डिजायर्ड माइक्रोब चाहिए सिर्फ उसी की ग्रोथ हो, उसके अलावा और किसी की ग्रोथ ना हो। तो उसीलिए क्या ज़रूरत है कि वहाँ पे कि स्टेराइल कंडीशंस को मेंटेन किया जाए। तो ये दो प्रिंसिपल्स थे हमारे Biotechnology के। Now let us now understand the conceptual development of the principles of genetic engineering. अब किस तरीके से बेसिकली कहना चाह रहे हैं कि जेनेटिक इंजीनियरिंग कैसे की जाती है, इस कॉन्सेप्ट को हम समझेंगे। You probably appreciate the advantage of sexual reproduction over the asexual reproduction. Base, yes, obviously हम क्यों अप्रिशिएट करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को ओवर द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या अलाउ करता है, वहाँ वेरिएशंस अलाउ करता है। वेरिएशंस आती हैं जिसकी वजह से इवोल्यूशन होता है और इसी की वजह से हमें वहाँ पे वेराइटीज़ देखने मिलती हैं, इसलिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को अप्रिशिएट किया जाता है over the asexual reproduction. The वही लिखा है the former provide opportunity for the variation. Former मतलब बेसिकली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात की जा रही है, क्या करता है वो वेरिएशन की अपॉर्चुनिटीज़ देता है and the formulation of unique combination of the genetic setup. और क्या करवाता है वहाँ पे यूनिक सेटअप बनता है, यूनिक कॉम्बिनेशन बनता है जेनेटिक का। मतलब जब ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो वो तो बिल्कुल आइडेंटिकल होगा अपने पेरेंट्स का, तो वहाँ पे कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं आया, वही सेम चला आ रहा है पैटर्न जो पहले था। वहीं अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो वहाँ क्रॉसिंग होती है बिटवीन द गैमेट्स, सेग्रीगेशन होता है क्रोमोसोम का, आधा मैटरनल करेक्टर आता है, आधा पैटर्नल करेक्टर आता है, तो वहाँ पे यूनिक कॉम्बिनेशन बनता है। इसीलिए इसको कहा जाता है कि sexual reproduction is appreciated over the asexual reproduction. Some of which may be beneficial to the organism, कुछ उसमें से बेनिफिशियल होते हैं as well as the population, population के लिए भी। वहीं पे अगर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो वो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को प्रिजर्व करके रखता है। प्रिजर्व करने से मतलब बेसिकली वहाँ पे कोई वेरिएशन नहीं आएगा, जैसे उसके पेरेंट्स वैसे ही उसके बच्चे। तो क्या हुआ वहाँ पे जेनेटिक इन्फॉर्मेशन प्रिजर्व हुई, कोई भी चेंजेस कोई भी वेरिएशन नहीं आया, जैसी थी वैसे ही उसके आगे प्रोजेनी में ट्रांसफ़र हो गई। While the sexual reproduction permits the variation, sexual reproduction में क्या परमिट होता है, वेरिएशन परमिट होती है। Traditional hybridization procedure used in the plant and the animal breeding very often lead to the inclusion and the multiplication of undesirable gene along with the desired gene. The technique of the genetic engineering, which include creation of recombinant DNA, use a gene cloning and a gene transfer, overcome this limitation and allow us to isolate and introduce only a one set of the Desirable gene without introducing undesirable gene into the target organism. अब देखो ये इसमें क्या कहना चाह रहा है, जो ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन होती थी, जो पहले टाइम पे हाइब्रिडाइजेशन की जाती थी, उसमें क्या होता था, जो डिज़ायर्ड प्रोडक्ट तो चाहिए, जो डिज़ायर्ड जीन चाहिए वो तो आ रहा है, उसके अलावा कई बार ऐसे अनडिज़ायर्ड जीन्स भी आते थे जिसके वजह से जो हमारी प्रोजेनी और प्रोडक्ट होता, होता था उस पर असर पड़ता था। इसीलिए इसको ओवरकम करने के लिए अब मॉडर्न Biotechnology जो है उसमें क्या किया जा रहा है कि वहाँ पे रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया जा रहा है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए का बेसिकली मतलब है जो भी हमें डिज़ायर्ड प्रोडक्ट चाहिए उसके लिए जो डिज़ायर्ड पार्ट होगा जीन का, जो उस प्रोटीन के लिए कोड करेगा, हम उसको आइसोलेट करेंगे। फिर अगर कोई दूसरी वैरायटी है उसमें से हमें उसका कुछ कैरेक्टर चाहिए, उधर से उसका उतना पोर्शन उठाया जाएगा डीएनए का, फिर उन दोनों को आपस में जब कंबाइन किया जाएगा तो वो साथ में कहलाएगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए। मतलब हमने कॉम्बिनेशन बनाया है एक कहीं से लेके एक कहीं से लेके, फिर उनको कंबाइन कर दिया गया, दैट इज़ रिकॉम्बिनेंट डीएनए। और ये टेक्निक क्यों लाई गई, ताकि जब हम करा रहे हैं हाइब्रिडाइजेशन, बेसिकली हाइब्रिडेशन का मतलब ही यही है, जो नेचुरल वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती वो हाइब्रिड हम बना रहे हैं, अपने आप क्रॉस करा के वो नई ब्रीड या नई प्रोजेनी हम बना रहे हैं। तो वही जब ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन होती थी तो वहाँ पे डिज़ायर्ड के साथ साथ अनडिज़ायर्ड चीज़ें भी आती थी। इसको ओवरकम करने के लिए क्या हुआ, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बायोटेक का यूज़ किया गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया गया। मतलब जितना डिज़ायर्ड पोर्शन है डीएनए का वो उठाएँगे, दूसरी तरफ से भी सिर्फ डिज़ायर्ड पोर्शन उठाएँगे, उनको रिकम्बाइन करेंगे और हम बनाएँगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तो ये किया गया, ये टेक्निक लाई की गई। ठीक, use of a gene cloning and gene transfer. क्या यूज़ किया गया, जीन क्लोनिंग मतलब एग्जैक्ट जीन, उस क्लोन का मतलब होता है एग्जैक्ट कॉपीज बनना बिना किसी वेरिएशन के। तो जीन क्लोनिंग की जाती है, फिर उस जीन को ट्रांसफ़र भी किया जाता है ताकि इस लिमिटेशन से हम ऊपर आ सकें और जो भी हमें डिज़ायरेबल सेट ऑफ जीन्स है, जो डिज़ायरेबल सेट ऑफ जीन्स है वो मिल सके without introducing undesirable genes into the target organisms. Do you know likely the fate of a piece of DNA which is somehow transferred into an alien organism? Most likely this piece of DNA would not be able to multiply itself in the progeny cell of the organism. But when it's integrated into the genome of the recipient, it may multiply and be inherited along with the host DNA. This is because the alien piece of DNA has become a part of a chromosome which has the ability to replicate. अब देखो ये क्या कहना चाह रहे हैं कि अब आप बताइए, अगर खाली ऐसे डीएनए उठा लें एक पीस ऑफ डीएनए, तो ये खुद से मल्टीप्लाई कर पाएगा, अपनी प्रोजेनी बना पाएगा? नहीं। वो फिर कैसे बनता है, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, मतलब जो हमारा डिज़ायर्ड पोर्शन है जीन का, उसको लिया जाता है, फिर उसको मल्टीप्लाई किया जाता है और उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है होस्ट डीएनए में। मतलब जिस ऑर्गेनिज्म में हम चाह रहे हैं कि मॉडिफिकेशन, जिसका हाइब्रिड बनाना चाह रहे हैं कि उसके अंदर ये कैरेक्टर भी आ जाए, तो वो डिज़ायर्ड सेट ऑफ डीएनए उठाया जाता है, फिर उसको ट्रांसफ़र किया जाता है होस्ट के डीएनए के साथ, आपस में वो इसके साथ कंबाइन हो जाता है। अब वो बेसिकली उसके क्रोमोसोम का पार्ट है, तो फिर वो वहाँ पे रेप्लिकेट कर पाएगा, अपनी प्रोजेनी बना पाएगा। तो वही ये कह रहा है, DNA has become a part of a chromosome which has ability to replicate. क्या है उसके पास? रेप्लिकेट करने की एबिलिटी है। In a chromosome there is a specific DNA sequence called the origin of replication. अब तुम ये क्वेश्चन उठाना चाहिए, अब क्रोमोसोम में भी ऐसा क्या है जिसकी वजह से रेप्लिकेशन हो पाएगा? तो क्या होता है उनके पास? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है। क्या होता है? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। तो इन अ क्रोमोसोम एक स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस होता है जिसे क्या कहते हैं हम? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। अब बेसिकली ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन भी क्या है? डीएनए का कुछ स्पेसिफिक सीक्वेंस है जिसे ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन कहा जा रहा है, और यही रिस्पॉन्सिबल होता है रेप्लिकेशन स्टार्ट कराने के लिए। क्यों रिस्पॉन्सिबल है ये? It is responsible for the initiation of the replication. इसी की वजह से रेप्लिकेशन होगा। अगर बेसिकली हमारा ये मान लो डीएनए है और यहाँ पे ओराई ना हो, ये ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन वाला पार्ट ही ना हो, तो तुम कुछ भी डाल दो यहाँ पे, डीएनए इंट्रोड्यूस कर दो, यहाँ पे आगे रेप्लिकेशन नहीं होगा, क्योंकि ये सीक्वेंस, ये स्पेसिफिक सीक्वेंस ज़रूरी है ताकि रेप्लिकेशन आगे हो सके। Therefore, for the multiplication of any alien piece of DNA in our organism, it needs to be a part of a chromosome. अगर हमें कोई भी बाहर का उठाया हुआ एलियन पीस ऑफ डीएनए किसी भी ऑर्गेनिज्म में रेप्लिकेट कराना है तो ये आवश्यक है कि वो किसका पार्ट बने, क्रोमोसोम का पार्ट बने, और बेसिकली ऐसे क्रोमोसोम जिसके पास क्या हो, स्पेसिफिक सीक्वेंस हो, जिसे क्या कहते हैं हम ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। ओराई। तो इस पैराग्राफ से, इस सबको पढ़ के हमें ये प-, समझ आया कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने के लिए जब हम डिज़ायर्ड सेट ऑफ जीन्स वाला डीएनए इंट्रोड्यूस करने वाले हैं होस्ट डीएनए में, मतलब होस्ट बेसिकली जिसके अंदर हमें वो क्वालिटी या प्रोडक्ट चाहिए तो उसके अंदर इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, तो वो जो फॉरेन डीएनए है उसे ज़रूरी है कि वो क्रोमोसोम का पार्ट बने, तभी वो रेप्लिकेट कर पाएगा, तभी अपनी प्रोजेनी बन पाएगी। और वह क्रोमोसोम में भी कहाँ ऐसा क्रोमोसोम जिसके पास स्पेसिफिक डीएनए का सीक्वेंस मिले, जिसे कहा जाता है ओराई, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन वहाँ पे होना चाहिए, तभी वहाँ पे रेप्लिकेशन हो पाएगा। Thus an alien DNA is linked with the origin of replication so that this alien piece of DNA can replicate it. तो क्या कर सके ताकि वो रेप्लिकेट कर सके। तो यहाँ से ये है line, origin of in a chromosome there is a specific DNA sequence जिसे कहते हैं ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, जो रिस्पॉन्सिबल है इनिशिएट करने के लिए रेप्लिकेशन। इसलिए multiplication of any piece of alien DNA in our organism it needs to be a part of chromosome. किसी भी अगर फॉरेन डीएनए को अगर मल्टीप्लाई करना है, अपनी कॉपीज बढ़ानी है, तो उसे क्रोमोसोम का पार्ट बनना पड़ेगा, और वहाँ भी कहाँ, जहाँ पे उसके पास स्पेसिफिक सीक्वेंस प्रेजेंट हो, जिसे कहते हैं हम ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन।
Thus an alien DNA is linked with the origin of replication. इसलिए जो एलियन डीएनए, एलियन डीएनए से मतलब जो बाहर वाला डीएनए जो हमने आइसोलेट किया है किसी और में से, जिसके डिज़ायर्ड क्वालिटी या प्रॉपर्टीज़ हमें चाहिए अपने ओरिजिनल वाले होस्ट में या ऑर्गेनिज्म में। So that this alien piece of DNA can replicate, ताकि क्या कर सके, ओराई पे इंट्रोड्यूस करेंगे तो वो रेप्लिकेट कर सके, मल्टीप्लाई कर सके अपने आप में होस्ट ऑर्गेनिज्म में। This can also be called as cloning or the making multiple identical copies of any template DNA. This can also be called, इसे क्या कहा जा सकता है, इसे क्लोनिंग कहा जा सकता है। हम क्लोनिंग ही तो बना रहे हैं, बेसिकली डिजायर्ड प्रोडक्ट था हमारा, अब हमें इसकी कम से कम दस कॉपीज़ चाहिए। अभी खुद से तो नहीं बना सकता, इसे किसका पार्ट होना पड़ेगा, क्रोमोसोम का पार्ट होना पड़ेगा। क्रोमोसोम में भी कहाँ होगा, ओराई होगा। जब ये इसके साथ कंबाइन कर जाएगा तो ये रेप्लिकेट करेगा, रेप्लिकेट करेगा तो इसकी कॉपीज़ भी बनेंगी। तो इसे क्या कहा जा रहा है, क्लोनिंग। तो इसे क्या कह रहे हैं हम, क्लोनिंग कह सकते हैं या फिर making multiple identical copies of any template DNA. तो क्या बनाना, या क्लोनिंग का मतलब ही वही है, सेम कॉपीज़ बनना, तो क्लोनिंग बोलो या फिर मल्टीपल कॉपीज़ बनाना। Let us now focus on the first instance of the construction of an artificial recombinant DNA molecule. अब देखते हैं कि पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल कैसे बना था। The construction of the first recombinant DNA emerged from the possibility of linking a gene encoding antibiotic resistance with a native plasmid. अब देखो कि ये कह रहे हैं, देखते हैं कि सबसे पहला जो हमारा रिकॉम्बिनेंट था कैसे बना था। कैसे बना होगा कि वहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि वो लिंक कर गया हो जीन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के साथ with a native plasmid. Native plasmid मतलब autonomously replicating circular extra chromosomal DNA. Basically DNA, आइए बता रहे हैं प्लाज्मिड क्या होता है। प्लाज्मिड एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है जो मोस्टली बैक्टीरियाज में मिलता है। इनके पास भी क्या होती है, ऑटोनोमसली अपने आप रेप्लिकेट करने की इनके पास पावर होती है प्लाज्मिड्स के पास। तो हम किसका प्लाज्मिड ले रहे हैं यहाँ पे, सेल्मोनेला टाइफेनिरम का। अब देखते हैं जो स्टेनली कोहन और हर्बर्ट बॉयर थे, वो उन्होंने क्या करा, उन्होंने आइसोलेट करी antibiotic resistance gene by cutting out a piece of DNA from a plasmid which was responsible for conferring the antibiotic resistance. ये कह रहे हैं कि उन दोनों ने, ये जो दो साइंटिस्ट हैं, कौन कौन, Stanley Cohen and the Herbert Boyer, इन्होंने क्या करा, आइसोलेट करा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को। मान लो ये डीएनए का पार्ट है और इतना पार्ट एंटीबायोटिक के लिए कोड करता है, तो इन्होंने ये पार्ट निकाल लिया। क्या करा, आइसोलेट कर लिया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को, यहाँ से आइसोलेट कर लिया, इतने पार्ट को अलग ले लिया, उठा लिया। By cutting out a piece of DNA, इतना पार्ट डीएनए का कट कर लिया, कहाँ से, प्लाज्मिड से। ये पूरा हमारा प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड में ये जो इतना पोर्शन था, इतना पोर्शन था ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के लिए इसका डीएनए पूरा ये इतना पार्ट एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी के लिए कोड कर रहा है, तो डीएनए का इतना पार्ट कट कर लिया गया, which was responsible for conferring antibiotic resistance. और यही पार्ट रिस्पॉन्सिबल था जो क्या बताता था कि एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेजिस्टेंस आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यही पार्ट कंफर्म करने वाला था। The cutting of a DNA at the specific location become possible. अब देखो, अब इन्होंने पहले क्या बताया कि पहले देखने की देखते हैं कि पहला रिकॉम्बिनेंट कैसे बना, तो ये चीज़ बोली। अब ये उसके स्टेप समझाने लगे कि स्टेनले कोहन जो थे सबसे पहले क्या करा उन्होंने, डीएनए के उस पार्ट को आइसोलेट करा जो उन्हें चाहिए था, ठीक, इतना बताया। अब फिर ये आगे बताने कि कैसे कट किया होगा। The cutting of a DNA at the specific location, किसके वजह से ये कटिंग जो है पॉसिबल हो पाई, किसके वजह से पॉसिबल हो पाती है, हमारे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की वजह से। तो अभी, अभी आगे हम यही पढ़ेंगे। जो कटिंग है डीएनए की स्पेसिफिक लोकेशन पे पॉसिबल हो पाई किसकी डिस्कवरी के साथ, सो कॉल्ड रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, जिन्हें क्या कहा जाता है, सो कॉल्ड मॉलिक्यूलर सीजर्स या रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का दूसरा नाम क्या हो गया हमारे पास, molecular scissors. The cut piece of DNA was then linked with the plasmid DNA. अब जो कट पीस था डीएनए का, जो ये डिजायर्ड था, डिजायर्ड प्रोडक्ट जो था, उसको किसके साथ कनेक्ट किया गया, प्लाज्मिड डीएनए के साथ कनेक्ट किया गया। ये हमारा प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड का पूरा डीएनए, तो इस पार्ट को उठा के इसके साथ कनेक्ट किया जाएगा। These plasmid DNA act as a vector to transfer the piece of DNA attach to it. ये प्लाज्मिड किसका काम करेंगे, वेक्टर्स का काम करेंगे। वेक्टर का काम क्या होता है, किसी चीज़ को ट्रांसफ़र कराना। तो प्लाज्मिड डीएनए किसका काम करने वाला है, वेक्टर का काम करेगा। ये ट्रांसफ़र करेगा इस पीस ऑफ डीएनए के, the piece of DNA attach to it, उसे ट्रांसफ़र करने का काम करेगा। You probably know that the mosquito act as an insect vector to transfer the malarial parasite into human body. तुम्हें पता ही है कि मॉस्किटो क्या काम करता है, मलेरियल पैरासाइट को सिर्फ ट्रांसफ़र करने का काम करता है ह्यूमन बॉडी में। वैसे ही वेक्टर का काम सिर्फ ये है कि वो उस चीज़ को ट्रांसफ़र करवाएगा हमारे होस्ट ऑर्गेनिज्म में। इन द सेम वे, उसी तरीके से जो प्लाज्मिड है उसको यूज़ किया जाता है वेक्टर की तरह डिलीवर करना। किसको डिलीवर करना है, एलियन पीस ऑफ डीएनए को, किस में, होस्ट ऑर्गेनिज्म में। The linking of antibiotic resistance gene. अब हम कौन सा पार्ट आइसोलेट करा था, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन वाला। द लिंकिंग मतलब चिपकाना एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को with the plasmid vector, plasmid vector के साथ किसके थ्रू पॉसिबल हो पाया है। अब ये एक और एंजाइम आता है डीएनए लाइगेज। अब देखो सबसे पहला स्टेप इसने क्या कहा कि जो तुम्हें चाहिए डिजायर्ड प्रोडक्ट उसको आइसोलेट कर लो। कैसे आइसोलेट करोगे, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के थ्रू, जिन्हें कहा कहा जाता है मॉलिक्यूलर सीजर्स। अब हमें कोई चीज़ पार्ट काटना है जो डिजायर्ड प्रोडक्ट है, तो काट रहे हैं, किसके मदद से काटेंगे, अब ये मॉलिक्यूलर लेवल पे काम कर रहा है, तो क्या लगेगी यहाँ पे, मॉलिक्यूलर सीजर्स लगेंगी। उसके थ्रू काटा मतलब रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के थ्रू काटा, काट लिया।
अब हमें उसको ट्रांसफ़र भी कराना है, पहले तो उसे अटैच कराएंगे किसके साथ, एक मीडियम चाहिए ना जो इस डिज़ायर्ड जीन को, डीएनए को हमारे होस्ट ऑर्गेनिज्म में पहुंचा सके। तो कौन पहुंचाएगा, यहाँ पे वेक्टर लगेगा इसमें ट्रांसफ़र कराने के लिए। और वो वेक्टर क्या है हमारा, प्लाज्मिड। प्लाज्मिड है हमारा वेक्टर। वो काम करेगा कि जो हमारा डिज़ायर्ड सेट ऑफ जीन है, डीएनए का सीक्वेंस है, उसको हम अपने होस्ट में ट्रांसफ़र करा दें। किसके थ्रू ट्रांसफ़र कराएंगे, वेक्टर के थ्रू। वेक्टर का काम है उस चीज़ को ट्रांसफ़र कराना। अब वो कैसे ट्रांसफ़र कराएगा, वो पहले अपना डीएनए अपने प्लाज्मिड के साथ लिंक करवाएगा। जो वेक्टर है, जो, जो प्लाज्मिड डीएनए है वो वेक्टर का काम कर रहे हैं, तो जो एलियन पीस ऑफ डीएनए है पहले वो प्लाज्मिड डीएनए के साथ कंबाइन करेगा। तो अब उसको कंबाइन कराने के लिए किसकी आवश्यकता लगेगी, ये क्या है, कहते हैं ये हमारा डिज़ायर्ड सेट ऑफ डीएनए, ये प्लाज्मिड का डीएनए। अब इन्हें कंबाइन भी तो करना पड़ेगा। अब ये यहाँ जाके लगेगा तो खाली, अब हम कोई चीज़ चिपकानी होती है, पहले सीज़र से कट कर दी, कोई पेपर कट करें सीज़र से या कोई फिगर वगैरह, अब उसको पेस्ट करने के लिए ग्लू भी चाहिए होता है। तो यहाँ जो ग्लू लगेगा उसका नाम है हमारा डीएनए लाइगेज। क्या है उसका नाम, डीएनए लाइगेज। डीएनए लाइगेज क्या करवाएगा, इनको अटैच करवा देगा। क्या एंजाइम लगेगा यहाँ पे, डीएनए लाइगेज। देखो यहाँ लिखा है the linking of antibiotic resistance gene. किसको चिपका रहे हैं हम, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को चिपका रहे हैं with the plasmid, plasmid vector के साथ। किसके थ्रू पॉसिबल है ये, enzyme DNA ligase. DNA ligase के थ्रू ये चीज़ पॉसिबल है। Which acts on a cut DNA molecule, किस पे काम करता है वो, कट डीएनए मॉलिक्यूल पे काम करेगा एंड जॉइंट्स देयर एंड्स, और उनके एंड्स को यहाँ पे जॉइन करवा देगा। बेसिकली डीएनए से हमारा डबल होता है, तो इस पे काम करेगा इनके एंड्स पे और इसको यहाँ पे जाके फिर जॉइन करवा देगा। This makes a new combination of circular autonomously replicating DNA. अभी किसकी बात की गई है, सर्कुलर ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग डीएनए, मतलब प्लाज्मिड की बात की गई है। तो ये क्या बना देगा, एक कॉम्बिनेशन बना देगा प्लाज्मिड में भी, एक नया कॉम्बिनेशन बन गया ना। इसी चीज़ को क्या कहा जाएगा, रिकॉम्बिनेंट। क्या कहा जाएगा, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। अब क्यों कह रहे हैं देखो इस चीज़ को रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ये हमारा था डिज़ायर्ड सेट वाला डीएनए और ये है हमारा प्लाज्मिड, ठीक है, मान लीजिए प्लाज्मिड है। अब यहाँ पे इसको हमें अटैच कराना है, यहाँ पे इसे अटैच कराना है। कौन आएगा, डीएनए लाइगेज आएगा इनको चिपकाने के लिए। अभी अपने ओरिजिनल फॉर्म में है। अब हमें इसे उठा के लाए यहाँ पे, तो यहाँ पे ये आ गया, ऐसे इसके साथ कंबाइन कर गया। तो ये अब क्या बना हमारा, ये क्या हो गया, प्लाज्मिड। प्लाज्मिड का दूसरा नाम क्या कहा गया है इन्होंने, यहाँ पे कहा गया है इसको सर्कुलर ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग डीएनए, मतलब प्लाज्मिड कह रहे हैं ये कि प्लाज्मिड जो है। तो this makes a new combination of circular, नया कॉम्बिनेशन बन जाएगा ना इस प्लाज्मिड का। तो ये क्या है, प्लाज्मिड प्लस हमारा एलियन पीस या कह सकते हैं हमारा कौन सा ये है यहाँ पे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस वाला, the linking of antibiotic resistance in alien peas में भी क्या प्रॉपर्टी है उसकी, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है इसके पास कि वो एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेजिस्टेंस दिखाएगा। तो ये क्या बन गया, इन दोनों को कंबाइन किया गया। जब इन दोनों को कंबाइन कर रहे हैं तो एक नई चीज़ बन रही है, दैट इज़ रिकॉम्बिनेंट, मतलब दो चीज़ों को कंबाइन किया गया है तो क्या बना है हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्या बन गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। देखो अब पढ़ते हैं इसे, इसको कंबाइन किया गया इन विट्रो लैब कंडीशंस में and is known as a recombinant DNA. अब क्या कहला जाएगा, recombinant DNA. When this DNA is transferred into the Escherichia coli, Escherichia coli basically हमारा क्या था, होस्ट था, bacterium, closely related to the Salmonella, Salmonella के जैसे ही it could replicate using the new host DNA polymerase enzyme and make multiple copies. The ability to multiply copies of antibiotic resistant gene in a E. coli was called a cloning of antibiotic resistant gene in E. coli. अब इनके कहने का मतलब ये है, अभी तुम्हारा रिकॉम्बिनेंट बन गया है, जब इसे उठा के तुम ट्रांसफ़र करोगे होस्ट में, और यहाँ हमारा होस्ट क्या है, ई कोलाई, तो वो क्या कर पाएगा, रेप्लिकेट कर पाएगा इसको। अब वो अपने डीएनए, ये जाके अपने डीएनए में उसके डीएनए की तरह हो जाएगा, उसके साथ जुड़ जाएगा, फिर वो इसको रेप्लिकेट कर पाएगा। कौन से एंजाइम की मदद से रेप्लिकेशन, अभी बता रहे हैं रेप्लिकेशन होगा। किस एंजाइम के थ्रू रेप्लिकेशन होता है, enzyme polymerase, DNA polymerase enzyme, इसकी वजह से रेप्लिकेशन होता है और फिर क्या बनती है, मल्टीपल कॉपीज बनती हैं। अब यही the ability to multiply copy of antibiotic resistance gene in E coli was a called cloning. और इसी चीज़ को अब क्या कहा जा रहा है, क्लोनिंग, मतलब मल्टीपल कॉपीज़ का बनना, दैट इज क्लोनिंग। तो अभी तक क्या क्या स्टेप देखे, सबसे पहले जो हमें बनाना है रिकॉम्बिनेंट डीएनए के लिए, उसके सबसे पहले स्टेप है कि उस desired part portion of gene को तुम कट कर लो। किसकी मदद से कट करोगे, मॉलिक्यूलर सीजर्स की मदद से, अम, वजह से कट करोगे, उनकी मदद से कट कर पाओगे, जिनको कहते हैं हम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स या फिर मॉलिक्यूलर सीजर्स। तुमने उसको कट कर दिया। अब कट कर दिया तो अब उसको तुम उसको ट्रांसफ़र भी करोगे किसी चीज़ में। उसको ट्रांसफ़र करने के लिए तुम्हें एक मीडियम चाहिए, या मीडियम क्या है, वेक्टर। वो वेक्टर क्या है, प्लाज्मिड। प्लाज्मिड उठाया तुमने, फिर उस डीएनए को उसके प्लाज्मिड डीएनए के साथ कंबाइन करवाओगे पहले। अब जो कट चीज़ की गई है, कोई भी फिगर या पेपर, कोई भी चीज़ हम कट करते हैं तो उसे पेस्ट करने के लिए ग्लू की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे जो ग्लू का काम करेगा डीएनए लाइगेज करेगा, वो उस कट पीस ऑफ डीएनए को अटैच करवाएगा प्लाज्मिड के डीएनए के साथ डीएनए लाइगेज। अब ये अटैच हो गए तो क्या बन गया हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए अभी बना है, ठीक है। अब जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो बन गया। अब उस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को उठा के उस होस्ट ऑर्गेनिज्म में भी ट्रांसफ़र किया जाएगा जिससे हमें अपना प्रोडक्ट बनवाना है, तो उसे ट्रांसफ़र करेंगे हम किस में, ई कोलाई यहाँ पे हमारा होस्ट था, उसमें ट्रांसफ़र करा। अब हमने कर दिया। अब ये तो थोड़ी ना कि बस डाल दिया तो काम हो गया, अब डाला है तो और उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बनाए ताकि हमारा डिज़ायर्ड प्रोडक्ट बन सके। जब तक वो डीएनए से एमआरएनए, एमआरएनए से प्रोटीन नहीं बनेगा तो वो प्रोडक्ट हमें नहीं मिलेगा। अब ये भी नहीं कि सिर्फ हमें एक ही प्रोडक्ट मान लो, सपोज हमें कोई एंटीबायोटिक बनानी है तो सिर्फ एक ही एंटीबायोटिक थोड़ी ना चाहिए होगी, हज़ारों में मल्टीप्लाई में चाहिए। तो अब क्या चाहिए हम उसके लिए, ताकि वो डीएनए की मल्टीपल कॉपीज़ हों। तो डीएनए की मल्टीपल कॉपीज़ बनाने के यहाँ पे प्रोसेस को क्या कहा जा रहा है, क्लोनिंग। तो वो क्या कर पाएगा, अब जो होस्ट है हमारा, जब उसको हमने इंट्रोड्यूस कर दिया ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए वाला मॉलिक्यूल उसके बॉडी में, तो अब उसके पास क्या है, वो उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बनाएगा, क्लोनिंग करेगा। तो उसी चीज़ को क्या कहा गया है कि E coli was able to multiply the copies, और इसी एबिलिटी को, कॉपीज़ मल्टीप्लाई करने की एबिलिटी को क्या कहा जाता है, क्लोनिंग कहा जाता है। तो यहाँ पे हमने तीन बेसिक स्टेप्स पढ़े। सबसे पहले उस पार्ट को, उस पोर्शन को आइडेंटिफाई करना जो हमें चाहिए, फिर उसको कट करना, उसको कट करने के बाद उसको इंट्रोड्यूस कराना वेक्टर के थ्रू अपने होस्ट ऑर्गेनिज्म में। तो ये इसके तीन बेसिक मेन स्टेप्स हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग बोल सकते हैं या फिर रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बनाने के लिए। पढ़ते हैं अब नीचे क्या लिखा है, देखो, you can hence interfere the three there are the three basic steps in genetically modify organism. अब जेनेटिकली मॉडिफाई ऑर्गेनिज्म बनाने के लिए हमें क्या लग रहा है यहाँ पे, तीन स्टेप्स। जेनेटिकली मॉडिफाई ऑर्गेनिज्म कैसे, जो ई कोलाई था उसके पास ये प्रॉपर्टी नहीं है कि वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी शो कर सके, हम ये उसके अंदर डाल रहे हैं, उसका जीन मॉडिफाई कर रहे हैं और एक वो ऑर्गेनिज्म है, इसलिए कहा जा रहा है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो क्या हुआ यहाँ पे तीन बेसिक स्टेप्स हुए जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के लिए। पहला कि उसको आइडेंटिफाई करो जो तुम्हें चाहिए, फिर उसको कट कर दो, उसको इंट्रोड्यूस करा दो अपने होस्ट डीएनए में और फिर उसकी कॉपीज़ बना दो। तो नीचे पढ़ते हैं पॉइंट्स क्या क्या चाहिए हमें। You can hence inter infer that there are three basic steps in genetically modified organism. तीन स्टेप्स हैं, identification of DNA with desired gene, जो भी हमें चाहिए उसको आइडेंटिफाई करो, introduction of the identified DNA into the host, फिर उसको इंट्रोड्यूस कराओ होस्ट में, फिर maintenance of the introduce DNA in the host and transfer of the DNA to its progeny, और उस होस्ट जो तुमने नया रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाला है उसको मेंटेन कर पाओ, मतलब उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बनाओ और फिर ट्रांसफ़र कर पाओ इस डीएनए को उसकी आगे आने वाली प्रोजेनीज में। तो ये है हमारे थ्री बेसिक स्टेप्स किसी भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के लिए। तो यहाँ पे हमने देखा बेसिकली कि क्या स्टेप्स लगने वाले हैं। तो ये हम अभी तक हमने इसमें देखा कि बायोटेक क्या है, बायोटेक के अंदर क्या क्या आती है, बायोटेक की डेफिनेशन किसने दी है, वो क्या कवर करती है, ये सारा सब कुछ। और अभी हमने देखा कि सबसे पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए की बात की गई, कैसे बना। हमने देखा सबसे पहले हमें डिज़ायर्ड प्रोडक्ट जो चाहिए उसको आइडेंटिफाई करो, उसको कट करो मॉलिक्यूलर सीजर्स की मदद से, जिसे कहते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, फिर उसको ट्रांसफ़र कराओ उसके लिए पहले एक वेक्टर लगेगा, वेक्टर है हमारा प्लाज्मिड। अगर जो डिज़ायर्ड डीएनए था, ये डिज़ायर्ड डीएनए और ये हमारा होस्ट, इसमें अगर ट्रांसफ़र कराना है यहाँ पे तो यहाँ क्या लगेगा, वेक्टर लगेगा, और वेक्टर है हमारा प्लाज्मिड। तो तो ये सीधे सीधे नहीं जा सकता, तो प्लाज्मिड की मदद से ये इसी में आएगा। प्लाज्मिड में की मदद से भी कैसे आएगा, क्यों अब जो ये जो डीएनए है इसको पहले किसके साथ ऐड करा जाएगा, प्लाज्मिड के डी प्लाज्मिड के साथ, प्लाज्मिड के डीएनए में जा डाला जाएगा, ताकि वो क्या हो जाए, इसके साथ इनकॉर्पोरेट हो जाए, और जब ये होस्ट में जाए तो इसे ट्रांसफ़र कर दे, फिर इसकी मल्टीपल कॉपीज़ बने और फिर आगे वो उसकी प्रोजेनी में ट्रांसफ़र हो। अभी तक हमने इसमें इतना देखा कि ये इसके बेसिक स्टेप्स हैं जो लगते हैं किसी भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के लिए, या फिर कैसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनता है। तो ये क्या यहाँ क्या कहलाएगा, इस स्टेप पे कहलाएगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए। फिर इसको यहाँ ट्रांसफ़र किया जाएगा होस्ट में, जिसको मेंटेनेंस किया जाएगा, उसकी प्रोजेनीज बनाई जाएगी। तो ये फिर होस्ट क्या कहलाया जाएगा हमारा, जब इसमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए हम डाल देंगे तो genetically modified organism, GMO, genetically modified organism कहलाया जाएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे टूल्स की। अब हमें किन किन टूल्स की आवश्यकता है, ये प्रोसेस तो हमने देख लिया कि ये प्रोसेस ऐसे होगा। अब इस प्रोसेस को करने के लिए किन किन सामग्रियों की, किन किन टूल्स की आवश्यकता है ताकि ये प्रोसेस हमारा हो पाए। आप एक बार इसको रीड करके देखना, अगर नहीं समझ आए तो बताना कमेंट्स में, मैं दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगी। लेकिन इसको जितना थोड़ा थोड़ा कर करके समझ समझ के और रिलेट करके पढ़ोगे तभी ये चैप्टर समझ आने वाला है, वरना नहीं आएगा, सब ऊपर से चला जाएगा। क्योंकि ये इंपॉर्टेंट भी है और यहाँ पे जो जिस तरीके से NCERT में मेंशन किया हुआ है वो थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है, क्योंकि यहाँ पे एक कह सकते हैं कि एक सीक्वेंस वाइज नहीं दिया गया कि पहले प्रोसेस समझा दिया, अब टूल दे रहे हैं, फिर आगे एक टॉपिक देंगे, फिर उसमें फिर से स्टेप्स बताएंगे, वो थोड़ा कंफ्यूजिंग होता है। तो इसलिए इसको रिलेट करके पढ़ना, लाइन टू लाइन समझना, ये इंपॉर्टेंट है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।